हेलो एवरीवन, देखिए आपके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई हुई है, अलग-अलग पोस्ट पर के लिए वैकेंसी है, ठीक है। ब्यूरो ऑफ इंडिया स्टैंडर्ड के तहत काफ़ी सारी वैकेंसी निकली हुई है। इसमें मैं आपको चार पोस्ट के बारे में बताऊंगा जो आपके लिए आप जिसमें आप फॉर्म भर सकते हैं अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो, ठीक है। इसमें आपको स्टेनोग्राफर, पर्सनल असिस्टेंट या सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट और आपका असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर यानी एएसओ, ये चार पोस्ट आपके लिए ऐसी है जी अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कितनी वैकेंसी है, क्या सिलेबस है, उन सारी बातों पर हम आगे डिस्कस करेंगे। job profile, सैलरी वगैरह के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं, आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए, जो ये स्टार्टिंग में है ये आपकी आ, मतलब कि नहीं है अगर आप केवल आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो, ठीक है। यहाँ से देखते हैं पर्सनल असिस्टेंट, जो पाँचवें नंबर की आ, जो पोस्ट है पर्सनल असिस्टेंट लेवल सिक्स की आ, ये पोस्ट है। लेवल सिक्स का मतलब होता है बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, ठीक है। और उसी के नीचे है आपकी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर एएसओ, उसके बाद है आपकी असिस्टेंट कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, ठीक है। तो ये आप अभी एक मिनट इसको स्किप करिए। ये जो दो पोस्ट है आपकी पाँच और छः नंबर पे, पीए और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और लेवल सिक्स की पोस्ट है, ठीक है, यानी कि बयालीस सौ ग्रेड पे की ये वैकेंसी है। इसमें पोस्ट भी आपकी काफ़ी सारी है, आपकी जो कैटेगरी वाइज पोस्ट दी हुई है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारी पोस्ट है, कैटेगरी वाइज पोस्ट दी हुई है, ये आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद अगर आगे बढ़े, आगे देखिए स्टेनोग्राफर की पोस्ट आठवें नंबर पर, और एक है आपका सीनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट आठ और नौ, ठीक है। तो ये इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये लेवल फोर की है, यानी चौबीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी देखिए इसमें भी काफ़ी वैकेंसी है, हंड्रेड जनरल में है, बयालीस, फिर दस, पंद्रह कैटेगरी वाइज यहाँ पर वैकेंसी दी हुई है। तो काफ़ी सारी पोस्ट है, पोस्ट कम नहीं है। तो ये चार पोस्ट मैंने आपको बताई है, पाँच और छः, उसके बाद आठ और नौ, ठीक है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। अब देखते हैं इसका जो है क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। उसके अलावा जो पोस्ट है वो टेक्निकल पोस्ट है, अगर आपने कोई टेक्निकल डिग्री कर रखी हो, है ना, तो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। उसके बाद आगे देखते हैं, देखिए यहाँ पर पर्सनल असिस्टेंट में आपको जो है डिग्री आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद कंप्यूटर टेस्ट वगैरह होगा, स्किल टेस्ट, और पर्सनल असिस्टेंट में स्टेनोग्राफर मांगी जाती है तो वो स्टेनोग्राफी का टेस्ट होगा। स्टेनोग्राफर की वैकेंसी जो है उसमें भी स्टेनोग्राफर का टेस्ट होगा, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश आप बाइलिंगुअल मतलब जो भी आप आप अपने हिसाब से भर सकते हो, जिस भी लैंग्वेज में आपने सीख रखी हो, ठीक है। स्किल टेस्ट इंग्लिश या हिंदी दोनों में से आप एक में आप चूज़ कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो मैंने चारों पोस्ट बताई है इसमें क्वालिफिकेशन केवल आपको इतना याद रखना है कि अगर आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसमें स्किल टेस्ट वगैरह भी होता है, ठीक है। तो ये था आपका क्वालिफिकेशन। stenographer में भी आप देख सकते हो और यहाँ पर भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें आगे, आगे अगर मैं देखूँ सिलेबस, ठीक है, तो सिलेबस की अगर मैं बात करूँ, देखिए सिलेबस भी आपका ही सिलेबस है, जो आप चीज़ें पढ़ते हुए आ रहे हैं वही चीज़ें हैं, उसके अलावा अलग से कोई चीज़ नहीं है। ये जो आपकी assistant section officer, personal assistant, stenographer and senior secretariat assistant, यानी ये जो चार पोस्ट मैंने आपको बताई है उन चारों का सिलेबस है आपका रीजनिंग, जीए यानी जनरल अवेयरनेस, क्वांटिटी एप्टीट्यूड यानी मैथ और इंग्लिश लैंग्वेज। ये चार सब्जेक्ट आपसे पूछे जाएंगे। पचास क्वेश्चन आपके होंगे रीजनिंग के, पचास क्वेश्चन आपके होंगे इंग्लिश लैंग्वेज के। तो देख सकते हैं यार यहाँ पर सिलेबस बहुत अच्छा तरीके से यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है। आप अगर इंग्लिश आपको आती है और रीजनिंग और मैथ आपका अच्छा है तो आप इजीली एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, ठीक है। और एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, इसमें सेक्शन वाइज आपको टाइम दिया जाएगा। पचास क्वेश्चन के लिए पैंतीस मिनट और इसमें आपको बीस मिनट दिए जाएंगे जीए में, और मैथ के लिए आपको पच्चीस मिनट दिए जाएंगे। पच्चीस क्वेश्चन के लिए सफिशिएंट टाइम है, और इंग्लिश के लिए चालीस मिनट आपको दिए जाएंगे। सफिशिएंट टाइम है, कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ पचास क्वेश्चन है, एक सौ पचास जो है यहाँ पर नंबर के हैं और एक सौ बीस मिनट यहाँ पर आपको दी जा रही है, यानी सफिशिएंट टाइम है, टाइम की कोई कमी नहीं होगी आपको। उसके बाद इसमें छूट वगैरह है, एज, एज में छूट है, ठीक है, ये आप देख सकते हो। और फीस वगैरह है, फ़ीस काफ़ी हाई है, कोई बात नहीं, आप इसमें भर देना फॉर्म। और सेंटर वगैरह आप देख सकते हो। job profile आप, आपका अगर job profile की बात करें तो देखिए जो ग्रुप सी की पोस्ट होती है इसमें काफ़ी अच्छा जो है मतलब रेपुटेटेड पोस्ट होती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको, ज़्यादा हार्ड काम नहीं होता है, आराम से ऑफिशियल जॉब होती है। तो job profile बहुत अच्छी होती है, इसमें कोई आपको डाउट नहीं रखना और इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी और जो चीज़ें हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मेरे पास है, मैं आपको उस, करा दिखाऊंगा, ठीक है, किस तरह से इसमें रीजनिंग, किस तरह से जीएस और किस तरह से आपका मैथ वगैरह आता है। इंग्लिश, एक मिनट, तो ये सारी चीज़ें आप भर सकते हो और 19 अप्रैल से फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं और ये आप भर सकते हो, ठीक है, 9 मई तक। और देखिए एग्ज़ाम की अगर बात करें, ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जून के महीने में आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है, जून के महीने में एग्ज़ाम होगा और आईबीपीएस जो है कंडक्ट करा रहा है, ठीक है, आईबीपीएस इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगा। जून में डेट दी हुई है तो जून में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो जून के हिसाब से आपको तैयारी करके चलनी है और आपके पास दो महीने हैं, लगभग दो महीने मान सकते हो, इस हिसाब से आप तैयारी कर लो, अच्छे से पढ़ लो और आपका जो है इसमें नंबर आ जाएगा। और इसमें एक ध्यान, एक चीज़ और याद रखनी है आपको, पचास परसेंट मिनिमम मार्क्स आपको लेकर के आने हैं क्वालिफाई होने के लिए। तो इस पोस्ट के लिए जो चार पोस्ट मैंने आपको बताई है इसमें आप भर सकते हैं, बहुत अच्छा मौका है, अप्लाई ज़रूर करना है आपको, ठीक है, और अच्छे से तैयारी करके एग्ज़ाम दे करके आना है। बाकी इसकी जो आगे की तैयारी है, रणनीति किस तरह से तैयारी करनी है, वो सारी वीडियो में आपको मैं आगे बता दूंगा, ठीक है, वो सारी बातें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.